चिंता ने चिता से मुस्कुराते हुए कहा कि तुम मुर्दों को जलाती हो और मैं इंसानों को इस दुनिया में हर किसी को किसी न किसी की चिंता है अमीर को शान की, कायर को जान की और मुसाफिर को सामान की, बड़ों को सम्मान की सबकी चिंता होती है स्टुडेंट को इंतहान की और व्यापारी को नुकसान की क्या आपने कभी सोचा है अगर केवल चिंता करने से ही सारी समस्याओं का समाधान मिल जाता है तो ये चिंता बुरी चीज क्यों है क्यूंकि इससे कोई समाधान नहीं मिलता बल्कि आने वाले समय की बुरी कलपना से आपके हुर्दे में डर भर देती है किसी ने क्या खूब कहा है कश्ट उठना कश्टकारी नहीं होता जितनी उसकी चिंता कश्टकारी होती है हमेशा इस बात याद रखिये चिंता और तनाओ पक्षियों की तरह होते हैं जिने हम अपने आस-पास उढ़ने से नहीं रोग सकते लेकिन अपने मन में घरोंदा बनाने से जरूर रोग सकते हैं अरे इस बात की चिंता छोड़ो कि कौन तुम्हें दुप पहुँचाता है कौन तुमसे नफरत करता है बलकि इस बात पर ध्यान लगाओ कि कौन तुम्हें प्यार करता है कौन तुम्हारा भला चाहता है